अरे दोस्तों, Chandrayan 3 से संबंधित केवल वह प्रश्न देखेंगे जिनकी प्रतियोगिता परीक्षा में आने की 100% संभावना है। तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है कि mission Chandrayan 3 को कब लॉन्च किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर है 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया था। दोस्तों, ये Chandrayan 3 है ना, ये भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान यानी कि इसरो का यह तीसरा चंद्र मिशन था। ठीक है, इसमें Chandrayan 2 के जैसा ही लैंडर और रोवर है, लेकिन इसमें ऑर्बिटर नहीं है, ये ध्यान रखना है। Chandrayan 3 कहाँ से लॉन्च किया गया है? तो ध्यान रखना है कि सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया। ठीक है, श्रीहरिकोटा कहाँ है? तो आंध्र प्रदेश में, ये ध्यान रखना है। देखिए, Chandrayan प्रथम भी श्रीहरिकोटा से ही लॉन्च किया गया था और चंद्रमा Chandrayan 2 ये भी श्रीहरिकोटा से ही लॉन्च किया गया था। ठीक है, यानी कि आपको ये ध्यान रखना है कि तीनों Chandrayan आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से ही लॉन्च किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Chandrayan 3 चंद्रमा की सतह पर कब लैंड किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है 23 अगस्त 2023 को ये लैंड किया है चंद्रमा की सतह पर, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि mission Chandrayan 3 को कहाँ से लॉन्च किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें केवल वही क्वेश्चन शामिल किया गया है जिसमें क्या है कि आने की 100% संभावना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Chandrayan 3 को किस रॉकेट से लॉन्च किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है L V M three M four, L V M three M four से लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Chandrayan 3 को कहाँ पर लैंड किया गया है? तो कहाँ पर लैंड किया गया है? चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर लैंड किया गया, ये ध्यान रखना है, यानी कि चंद्रमा के साउथ पोल पर लैंड किया गया है Chandrayan 3 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि mission Chandrayan 3 के सफल लैंडिंग के बाद भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला कौन सा देश बन गया है? तो ये भारत है ना, ये पहला देश है दक्षिणी ध्रुव पर लैंड करने वाला पहला देश है भारत, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Chandrayan 3 मिशन का नेतृत्व किसने किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है सी रितु करिधल ने किया है। Chandrayan 3 मिशन का नेतृत्व किसने किया है? सी रितु करिधल ने किया। ठीक है, अब सी रितु करिधल से एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि रॉकेट वोमेन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? तो सी रितु करिधल को ही रॉकेट वोमेन ऑफ इंडिया कहा जाता है। ठीक है, अगर ये पूछा जाए कि रॉकेट मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है तो के सिवान को कहा जाता है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Chandrayan 3 मिशन के निदेशक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है मोहन कुमार। ठीक है, डॉक्टर मोहन कुमार Chandrayan 3 मिशन के निदेशक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि mission Chandrayan 3 की थीम क्या है? तो इसका थीम है साइंस ऑफ द मून। इसके ध्यान रखना है इसे कि mission Chandrayan 3 का थीम है science of the moon. Next question है कि mission Chandrayan 3 के लैंडर का नाम क्या है, क्या रखा गया है लैंडर का नाम? तो इसका करेक्ट आंसर है विक्रम। एक चीज़ ध्यान रखना यहाँ कि Chandrayan 2 का जो लैंडर का नाम था और Chandrayan 2 का जो रोवर का नाम था, तो Chandrayan 3 का भी है ना सेम वही नाम रखा गया, इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया, ठीक है। यानी कि Chandrayan 2 का लैंडर का नाम भी विक्रम था और Chandrayan 3 के लैंडर का नाम भी विक्रम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Chandrayan 3 के रोवर का नाम क्या रखा गया है? तो इसका आंसर क्या है? प्रज्ञान, यानी कि चंद्रमा 2 का भी रोवर का नाम प्रज्ञान ही था, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रॉकेट मैन ऑफ इंडिया के नाम से किसे जाना जाता है? तो के सिवान को रॉकेट मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Chandrayan 3 के लिए प्रमुख रॉकेट इंजन का नाम क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है C E twenty cryogenic engine नाम है इसका, ठीक है। Chandrayan 3 का जो प्रमुख रॉकेट इंजन है तो उस रॉकेट इंजन का नाम है C E twenty cryogenic engine. Next question है कि Chandrayan प्रथम मिशन को कब लॉन्च किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है 22 अक्टूबर 2008 को। देखिए दोस्तों, Chandrayan 3 जब लॉन्च हुआ है तो एग्जाम के दृष्टि से ये Chandrayan 1 और Chandrayan 2 काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया है, क्योंकि पिछले बार जब Chandrayan 2 लॉन्च हुआ था तो रेलवे एनटीपीसी में Chandrayan प्रथम के बारे में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि Chandrayan 1 जो मिशन है कब लॉन्च किया गया, तो 22 अक्टूबर 2008 को। तो ये विशेष ध्यान रखना है, Chandrayan प्रथम और Chandrayan 2 कब लॉन्च हुआ ये ध्यान रखना है। तो Chandrayan प्रथम लॉन्च हुआ 22 अक्टूबर 2008 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Chandrayan 2 मिशन कब लॉन्च हुआ? तो ये हुआ था 22 जुलाई 2019 को, ये ध्यान रखना है। Chandrayan 2 कब लॉन्च हुआ? 22 जुलाई 2019 को, ठीक है। एक बार है ना तीनों Chandrayan कब कब लॉन्च हुआ एक साथ देखिए आप। देखिए Chandrayan प्रथम जो था, Chandrayan प्रथम ये लॉन्च हुआ था 22 अक्टूबर 2008 को, 2008 को, ठीक है। Chandrayan 2 कब लॉन्च हुआ? तो 22 जुलाई, 22 जुलाई 2019 को लॉन्च हुआ था। ये डेट याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है ना। और Chandrayan 3 कब लॉन्च हुआ था? तो 14 जुलाई 2023 को। दोस्तों ये सारे डेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये तीनों का काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो और देखते हैं चंद्र जो इसरो से है ना, ये इसरो के द्वारा लॉन्च हुआ था, तो इसरो से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए इसरो का अगर आपसे पूछा जाए फुल फॉर्म इसरो, तो इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ये ध्यान रखना है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, ठीक है। इसरो की स्थापना कब हुआ था? तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था, ये ध्यान रखना है, ठीक है। इसरो का मुख्यालय कहाँ है? तो बंगलुरु में है, कर्नाटक में। और इसरो का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो विक्रम साराभाई था। और current affairs की दृष्टि से इसरो का वर्तमान अध्यक्ष याद रखना है एस सोमनाथ, ठीक है। दोस्तों ये आने वाले सभी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारे क्वेश्चन, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन को आप याद रखिएगा। जय हिंद दोस्तों।